नमस्कार, आप देख रहे हैं Ajayabharat. जदयू और कांग्रेस के बीच अंदर खाने में निश्चित ही कुछ पकना शुरू हो गया है। यह तस्वीर आज गांधी मैदान में आयोजित रावण वध कार्यक्रम के दौरान देखने को मिली, जहां एक ही मंच पर प्रदेश अध्यक्ष madanmohanjha, सीएम nitish kumar मौजूद दिखे। सिर्फ वो दोनों मौजूद ही नहीं दिखे, बल्कि आपस में बैठकर गुफ्तगू करते भी दिखे, साथ ही हंसी मजाक करते भी दिखे। यह तस्वीर बहुत कुछ कहती है। यह तस्वीर 2015 के उस वाक्या को याद दिलाता है जिसमें लालू प्रसाद, nitish kumar और प्रदेश कांग्रेस साथ में मिलकर चुनाव लड़ने का काम किया था। कहीं ना कहीं यह दोहराने की प्रवृत्ति भी हो सकती है, कहीं ना कहीं यह bjp के साथ हाल के दिनों में आई दूरियों को दूरियों के कारण से भी हो सकती है। ये तस्वीर कहीं ना यह जल जमाव के कारण से हाल के दिनों में bjp नेताओं के द्वारा nitish पर निशाना साधने की भी हो सकती है। nitish kumar अपने साफगोई और राजनीतिक चालबाज के लिए भी जाने जाते हैं। यह तस्वीर बहुत मायने में बहुत कुछ आने वाले भविष्य पर भी डिपेंड करता है कि बिहार की राजनीति किस ओर जा सकती है। प्रदेश से बढ़ती नज़दीकियां जदयू के लिए कोई नई बात नहीं है। इसके पहले जैसा मैंने बताया आपको कि 2015 का चुनाव nitish kumar Congress और राजद के साथ मिलकर लड़ चुके हैं। कहीं यह तस्वीर आने वाले 2020 की तस्वीर नहीं हो, कहीं यह nitish kumar यह भी नहीं दर्शाना चाह रहे हों कि bjp भी अब देख ले कि कांग्रेस हमसे दूर नहीं रह सकती है। कांग्रेस को भी बिहार में जमीन की तलाश है, कांग्रेस को भी बिहार में अपनी जमीन को मजबूत करने की ज़रूरत है और उसके लिए एक चेहरे की ज़रूरत है जो nitish kumar से अच्छा कोई चेहरा नहीं हो सकता है, जो 2015 में भी देखने को मिला है। मंच से bjp के नेता नदारद दिखे। यह भी साफ तौर पर दिखता है कि कहीं ना कहीं bjp और जदयू के बीच में खटास जरूर है, जो आज साफ तौर पर देखने को मिला। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप एबी न्यूज के साथ बने रहिए।